ओम शांति। आज आपका छियानवे दिन का वरदान और आज परमपिता परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि जब हम भगवान के बन जाते हैं बच्चे, जब हम परमात्मा की श्रीमत पर या उनके कहे पर हम जब चलना शुरू करते हैं तो कभी कभी हमें सहयोग मिलता है कभी कभी हमें सहयोग नहीं मिलता। कभी कोई आत्माएँ हमारा मजाक उड़ाती हैं, हमारी धारणाओं का मजाक उड़ाती हैं, या कुछ आत्माएँ हमें समझ नहीं पाती, लेकिन क्या हम उनको भी सहयोग दे करके आगे बढ़ सकते हैं? क्या हम उनको सहयोग दे करके परमात्मा का नाम रोशन कर सकते हैं? चाहे वो कुछ भी कहें, बुरा भला कहें, हमारी निंदा करें, चाहे वो हमें कोई किसी भी प्रकार का लाभ या हानि पहुंचाएँ, क्या हम हर समय अपनी अवस्था को एक समान रख सकते हैं? परमात्मा कहते हैं वही महात्मा, महान आत्मा की निशानी है। तो देखें आज बाबा हमसे चाहते क्या है और कहना क्या चाहते हैं। तो बाबा कहते हैं आज के वरदान में सहयोग की शक्ति से, सहयोग की शक्ति, सहयोग की परमात्मा ने उसको भी एक शक्ति कहा है। असहयोगियों को जो हमें सहयोग नहीं देते हैं, को सहयोगी बनाने वाले बाप समान परोपकारी भवा। परमपिता परमात्मा धरती पर आकर के सबसे ऊँचा परोपकार क्या करते हैं? वो आकर के हमें हमारा सत्य परिचय, मैं कौन हूँ आत्मा, किस समय पर इस धरती पर आई, कितने युग मैंने जिए, कितने जन्म मैंने लिए, देवता से लेकर के क्षत्रिय, क्षत्रिय से लेकर के वैश्य द्वापर युग में, और वैश्य से लेकर के मैं आत्मा बिल्कुल पतित शूद्र बन गई। तो शूद्र का मतलब ही है कि मैं आत्मा अपवित्र बन गई। संकल्प अपवित्र, क्रोध आना, अहंकार आना, ईर्ष्या, द्वेष, घृणा, ये सारी चीजें अपवित्रता की निशानी है, शूद्र की निशानी है। तो परमात्मा कहते हैं तुम ये सब कुछ हो गए और साथ ही साथ तुमने क्या किया वो भी देखे। तो बाबा कहते हैं विस्तार में, सहयोगियों के साथ सहयोगी बनना यह कोई महावीरता नहीं है। कोई आपको सहयोग करे तो आप उसको हेल्प करो, कोई आपको गाली दे तो आप उसको गाली दो, कोई आपको अच्छा करे तो आप उसको अच्छा करो। ये तो एक इंसान करता है, लेकिन परमात्मा के बनने के बाद में ऐसे नहीं। ये कोई साधारण मनुष्य आत्मा का ज्ञान नहीं है, ये परमपिता परमात्मा का ज्ञान है, जो कि हमें सिखाते हैं कि हमें कैसे मनुष्य से देवता, देने वाला, देवता के तभी कहते हैं ना, हाथ हमेशा ऐसे दिखाते हैं, देने वाला। देने वाला मतलब ये नहीं कि धन देने वाला या कोई संपत्ति देने वाला, ये चीजें देने की बात नहीं आती है। परमात्मा कहते हैं मन से सहयोग देना, तन से सहयोग देना, सिर्फ धन से नहीं। तो परमात्मा कहते हैं सहयोगियों के साथ सहयोगी बनना ये कोई महावीरता नहीं है, लेकिन जैसे बाप अपकारियों पर उपकार करते हैं, अब परमात्मा कहते हैं कि उनका भी अपकार हुआ है।
अपकार मतलब उनकी बेइज्जती करी है। सबसे पहली बेइज्जती क्या हुई है? हमने कह दिया कि परमात्मा कण कण में है, परमात्मा कुत्ते में है, बिल्ली में है, जानवरों में है। तो परमात्मा कहते हैं, तुम एक तरफ़ कहते हो कि हे प्रभु आओ धरती पर, है ना, हमें मुक्ति का ज्ञान दो, हमें पतित से पावन बनाओ, हे प्रभु शांति दो। तो फिर कहते हो कि तुम कुत्ते में भी हो, बिल्ली में भी हो, चूहे में भी हो, है ना। तो उसके साथ देखा जाए तो कचड़े में भी भगवान हो गए। मैं जिस चेयर पे बैठा हूँ उसके ऊपर भी भगवान हो गए। तो मैं भगवान के ऊपर पैर रख रहा हूँ, धरती में भी भगवान हो गए, कण कण में भगवान हो गए। परमात्मा कहते हैं वो भावना नहीं, वो तो अंधश्रद्धा हो गई, तुमने मेरी कितनी बेइज्जती करी है। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो हम परमात्मा को ज्योति कहते हैं। इस अनुसार ज्योतिर्लिंगम जो शिवलिंग है उसके ऊपर हम धतूरा डालते हैं, कहते हैं कि ये धतूरा, भाँग, ये सारी चीजें भगवान खाते हैं। तो फिर आज एक ड्रग एडिक्ट और एक परमात्मा पिता जो धतूरा खाते हैं, भाँग पीते हैं, उसमें अंतर क्या हुआ? तो परमात्मा कहते हैं ये भी सारी बातों में तुमने मेरी बेइज्जती करी है। और फिर तुमने एक और बेइज्जती करी, शिव और शंकर को एक बना दिया तुमने, मेरे बच्चे मेरी रचना को ही बाप कह दिया। तो अगर किसी को, किसी बच्चे को उसका पिता का नाम दे दिया, पिता का औहदा दे दिया जाए, तो वो तो एक पिता की बेइज्जती हो गई ना। तो परमात्मा कहते थे तुमने मेरी कितनी बेइज्जती करी, लेकिन फिर भी मैं आकर के, क्योंकि तुम नादान हो, तुम भूल चुके हो, तुम अज्ञानी बन चुके हो, शूद्र बन जाते हो कलयुग के अंत में, मैं आकर के तब भी तुम अपकारियों के ऊपर उपकार करता हूँ, क्योंकि मैं दाता हूँ, मैं विधाता हूँ। तो परमात्मा चाहते हैं जैसे बाप अपकारियों पर उपकार करते हैं, ऐसे आप बच्चे भी बाप समान बनो। कोई कितना भी असहयोगी बने, है ना, कोई कितना भी आपको नीच दिखाए, आपको गंदा दिखाए, बुरा कहे आपको, आप अपने सहयोग की शक्ति से असहयोगी को सहयोगी बना दो। तो कौन सी शक्ति वह है? सहयोग की शक्ति। तो उसमें क्या आता है, हमारे पास में आठ शक्तियां हैं आत्मा की, जिसमें सहन करने की शक्ति, समाने की शक्ति। परमात्मा ने एक वरदान में कहा था कि नादान समझो, एक बच्चा भी क्या करता है, माता पिता के बाल खींचता है, कभी गोदी में ही सुसु पॉटी कर देता है। तो परमात्मा कहते हैं कि क्या तुम मारते हो उस बच्चे को? नहीं। उसी तरीके से जिनको ज्ञान नहीं है, आत्मिक ज्ञान नहीं है, संपूर्ण ज्ञान नहीं परमात्मा को, उनको भी उस बच्चे समान देखो और उनको माफ करो, है ना। तो वो असहयोगी बनते हैं तो आप उनका सहयोग करो। तो वो सहयोग करते करते आप सोचो कि अरे मैं कितना सहयोग करूं, कितना बर्दाश्त करूं। परमात्मा कहते हैं उसमें आपकी महानता बढ़ रही है, आपके संस्कार परिवर्तन होते हैं, ये ना भूलो, क्योंकि जाना किसको है स्वर्ग में, जो आत्माएँ सहन कर पाती हैं और सहयोग कर पाती हैं वो जाती हैं। ये ना सोचो वो तो बदलता नहीं तो मैं क्यों बदलूं। परमात्मा कहते हैं वो सोच मनुष्य की सोच है, देवी देवता की सोच नहीं है। तो दिव्यता, परमात्मा हमें देवी देवता बनाना है ना। तो परमात्मा का भी कहा गया है, है ना, एक सेकंड में परमात्मा क्या कहते हैं, मनुष्य से देवता किए किरतना लागी वार। तो मनुष्य से देवता बनाने में एक सेकंड लगता है परमात्मा को, लेकिन वो सोच हमें लेनी पड़ेगी। फिर बाबा कहते हैं, परमात्मा कहते हैं, कोई कितना भी सहयोगी बने, असहयोगी बने, आप अपने सहयोग की शक्ति से असहयोगी को सहयोगी बना दो।
ऐसे नहीं सोचो कि इस कारण से ये आगे नहीं बढ़ता है है ना, कि इसके अंदर ये कमी है, ये कमजोरी है, अगर ये चेंज हो जाए तो फिर ये आगे बढ़े। नहीं, हमें किसी को चेंज करने की जरूरत नहीं, ना किसी को चेंज होने की वेट करने की जरूरत है। कमजोर को कमजोर समझकर छोड़ ना दो, लेकिन उसे बल देकर बलवान बनाओ, है ना। बल कैसे? ज्ञान की सच्ची लहर, ज्ञान सत्य क्या है वो परमात्मा के बाबा के महावाक्य सुनाओ उसको, ताकि उसकी बुद्धि जो है वो सही दिशा या ठिकाने पे आए। इस बात पर अटेंशन दो तो सर्विस के प्लान रूपी जेवरों, सर्विस को बाबा के ने क्या है, पर सर्विस को जेवर का है। तो हम जितनी सेवा करते हैं, जितना मनुष्य आत्मा को अशांति से शांति मिलाते हैं, उतने ही हम बलवान शक्तिशाली बनते। क्यों? क्योंकि हमारी बुद्धि उसमें और स्वच्छ होती जाती है, पवित्र होती जाती है। इस बात पर अटेंशन दो तो सर्विस के प्लान्स रूपी जेवरों पर हीरे चमक जाएँगे, है ना। चार चांद लग जाना कहते हैं ना, जैसे किसी चीज पर, है ना, केक के ऊपर आइसिंग कहते हैं, cherry on top of the cake कहते हैं ना। तो उसी प्रकार से यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, हीरे चमक जाएंगे, अर्थात सहज प्रत्यक्षता हो जाएगी। क्या चीज प्रत्यक्ष करना? सत्यता को प्रत्यक्ष करना। परमात्मा सत्य है, वो तभी प्रत्यक्ष कर पाएंगे जब हमारे अंदर ये सारे गुण और शक्ति आएंगी। तो इसी के साथ आपका दिन शुभ हो और आप स्वस्थ रहें और स्टे प्रोटेक्टेड, घर में रहें आप। ओम शांति।